सब्सक्राइब नाव और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अपडेट क्या काम है बोला मुझे पता चला कि आपके पास एक लोता बेटा है जो बहार से पढ़ कर आया है संसिग्रीद पढ़ कर आया है मेरे पास भी एक लोती बेटी है अगर दोनों की शादी हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा बोला कि ठीक है हम तो आपकी लड़की को देखेगा बोला देखिये ना निकाला तस्वीर फोटो निकाला बोला देख लिए तो लड़की के बाप देखा तो बोला कि नहीं लड़की तो ठीक है हमको पसंद है मेरे बेटे को दिखा दी निका तो उसे करनी तो बेटें कोई पसंद आगे तो बाप ने खाग के बेटा टिक चाहरे बोला हाँ भाग बीडी फूल जए बोले बाद पकी तो लड़की बाद बड़ा खुश हुआ कि बाप ने भी पसंद कर लिए बेटें ने भी पसंद कर लिए तो चलो इसी बहाने इसी बहाने को पूछ लें देन क्या कलेगा नहीं लेगा क्या लेगा नहीं लेगा तो उसके बाप से पूछा कि की लेओ वहला हमने बेटा से पूछा तो बेटे को सामने बिठाया वो लड़का को अई लड़की वाला पूछा कि बेटा क्या लेगा बोल ताइटन की घड़ी लेगा के सोनाता घड़ी लेगा क्या लेगा बोल तो लड़का संसिक्रिद में बोला ना बोला की बोले हो इना बोले जी गहां बोले उसके साथ में जो था बोला की संसिक्रिद में बोला बोला बेटा क्या लेगा फिरीज लेगा फिरीज फिरीज लर्का बोला ना हा यह तो ना भी बोला हा भी बोला फिर पुझा फिर पुझा बेटा क्या लेगा वाशी मशीन लेगा लर्का बोला ना हा तो लर्की वाला को गुसा आया बोला खुल के बोलो क्या लेगा बात समझ मैंने यह खुल के बोलो तो लर्का बोला या माहा बास संजे मारी के लिए या माहा लेगा ये लड़का नوجवानों तौबा करो एक बाद याद रखना किसी के दिल को दुखा कर जहज लेना ओह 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 बहुत बड़ा गुना है अचा ये शराब पीना हराम है शराब पीना हराम है जुआ खेलना हराम है जिना करना हराम है चौरी करना हराम है उसी तरीके से मांग कर जहज लेना भी हागा क्या तुम चाहते हो के हशर के मैदान में अल्ला के कटगरे में तुम खड़े किये जाओ फिर मेरा अल्ला पूछेगा ये बता लड़की वाले सी एक लाग दो लाग रुपे पचासाजार रुपे जो जो तुम ने लिया था ये किसमत का पैसा था कैसा पैसा था और खुर्बान जाओ अल्ला ताला कत्रे का हिसाब लेगा जर्रे जर्रे का हिसाब लेगा और खुर्बान जाओ जब तक हिसाब नहीं दे लोगे हशक के मैदान से अपने कदम को हिला नहीं सकते और एक बाद मौजवानों मेरे बच्चों याद रखना किसी के दौलत से कोई दौलत वाला नहीं बना किसी लग्की वाले से अगर तुम पांच लाग रुपे भी लोगे ना तो हराम का पैसा रुपता नहीं है वो जिधर से आएगा उधर से निकल जाएगा एक बाद याद रखना किसी के दौलत पे आँख ना लगाओ आस ना लगाओ अगर अल्दा ने तकदीर में तुम्हारी दौलत लिख दिया है मा लिख दिया है पैसा लिख दिया है इन्शानला तुम्मिटी चूँगे अगर तुम्हारी तकदीर में डौलत नहीं है कोई सौने का अगर तुमें ये पहार भी दे ते तो ये सौना दुम्हारे पास नहीं रुप गए इसलिए हराम गिज़ा से اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم इरिशाद फरमाते हैं के वो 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 शक्स जन्नत की खुश्बू तक नहीं सुन पाएगा जिसके रगों के अंदर में हराम का खुश्बू पला हराम मैं खुश्बू खुश्बू पले वाला खुश्बू तक नहीं सुन पाएगा इसलिए जहिस से तुबा करो हाँ अलहम्दलिल्ला सुम्ब लहम्दलिल्ला तुम्ह जो देखनी है वो ये देखनी है कि लड़की सौमो सलाथ की पाबंद है की नहीं है अगर लड़का देखना है तो ये देखो اللہ کے رسول ﷺ इरिशाद परमाते कि लोग चार बातों की बुनियाद पर रिष्टा करते पहले चीज़ कोई आदमी देखता है कि माल पैसा वाला है की नहीं कोई हसम नसम को देखता है खांदान कैसा है कोई हुस्न औ जमाल को देखता है खुफष्रूथी है की नहीं अचछा अचछा अबी तो आलम ये है एक जमाना था मेरे बचो सुनो मेरे शाणी को 27 साल होगा 27 साल हुगा अज शाणी की बात हमारे वक्त मैं जब शादी की बात चुरी जाती थी अगर बेटे की शादी की बात छिड़ी जाए तो शरम से बेटा रुपता नहीं तपा निकल जाता और अभी देखी कितना बेशरम जमाना है बेटा लड़की का मुबाइल में फोटो लेगे गूलता अमा को बोलता है कि रेज़े कर वोल भी आ अचा हर लड़का को खुबसूरती लड़की चाहिए काली नहीं चाहिए लड़का ये पेर का लंगा है ये आपका काना है लेकि लड़की कैसा चाहिए एक लड़का इसे ही छाट रहाता फोटो देखे वड़ी लड़की नाट ते रहा एक लो बोले दान निकल लो जे हाटा एक लो बोले कान खाडा जे हाटा बोले नाक चिक्टा जे हाटा चाहते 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 उसके उमर 40 साल होगी तो उसके जीजाजी बहनों ही लोग बोले कि अब तुमारी शादी नहीं होगी इतना चाटे हो तो उमर तो तुमारी घुजर गई चाली साल ओमर वह बात पक्की हो गई बारात गई अब वह करें अब छाटा चाटी हो लेकर बिवी को कहरें अब पहली राज जब बीवी तो बीवी जो घूंगड उठाई ना यह लड़का बेहुस हो लड़की घवरा गई कि इसको कोई बीमारी है क्या हम कुछ पूछने वाले तो इससे पहले बेहुस हो गया पानी का गिलाज उठाई भूंपे छीटा मारी वो ले रहे आख खोले हम कुछ पूछना चाह रहे थे अब पूछने से पहले बेहुस हो गया तो नौजवान बोला कि जल्दी पूछोने तो फिर हम बेहुस हो जाएंगे तर भी रहेंगा अल्ला के रसुल जनाब मुहम्मद रसुलूल्ला सलल्ला लाल सलल्म की चार बेटी या दिया दामाद तीन है बेटी चार जा रहा है अध्रत इस्मान गनी रदी अल्लाह ताला नो वो खुशनसीब सहथियर रसुल थे जिनके निकाम अल्ला के रसुल स्वालों ने दो बेटियों को दिया और हदरत अली रदिया लाहत आला इसलिए नौजवानों मेरे बच्चों दीन सेखो ये मदर्सा यही पेगाम देता है अज़े मदर्से को अल्हम्दुल्ल्ला सुम्म अल्हम्दुल्ला एक हाफिज और दस आदमी को जन्नत में लेकर जाएगा कितना आदमी को लेकर जाएगा आए एक वकील साफ कितने को लेकर जाएगा नहीं नहीं परोफिसर साफ बड़ा बाबो इंजिनियर साफ मास्टर साब हो एक आलिम दिन चार सो लोगों को जन्नत में लेकर जाएगा सुभानल्ला बुलादा माशाल्ला एक आलिम दिन चार सो लोगों को जन्नत में लेकर जाएगा और ये एक हाफिज और आदमी को जन्नत में लेकर जाएगा ये नबी करीम जनाब मुहम्बत रर्सुल्लाइ सारे लुग बोलो कि हदीथ है फर्मान और सुनो हद्रत मौाज बिन जबल रदी लाह टाला नो यमन का गवर्नर बनाए अल्ला के रसुल ले कहा के मौाज कल सुबर तुम्हारा सफ़र यमन के लिए हुकम मिल गया पूरी रात तैयारी की सुबो हुई हुई तो अल्ला के रसुल तशीब लाए मौाज तैयार हो का गया रसुलम मैं तैयार हू का कि सुवारी पर बैठो उट को बिठाएगी है हद्रत मौाज उट पर चाड़ गया Allah के रसुल का हुकम था कि सवारी पर बैठो तू बैठ गए उट खड़ा हो लिया तो Allah के रसुल स्वल्लाशलम ये उट का रसी पकड़ते है ये रसी पकड़े उट का और आगे आगे चल रहे हैं पैदल तो Allah के रसुल ने रिशाद फरमाया मौाज बैठा रहा हूँ मौाज बैठा रहा हूँ मैं तुम्हारी इज़त नहीं कर रहा हूँ तुम्हारे सीने में जो अल्लाग का पुरान है हम उसकी इज़त कर रहे हैं सुभानलाब बल्लाब और मौाज सुनो जिसके सीने मौलाग का पुरान होता है वो अल्लाग का दोस्त होता है वो अल्लाग का दोस्त होता है तो इसलिए नहुजवानों मेरे बच्चो अपने बच्चो को और सुनो वो माबाब खुशनसीब है जिसका बेटा हाफिज खुरान है जिसका बेटा आली में दीन है अल्लाह अक्बर कबीरा अल्लाह ताज पहनाएगा हाशर के मैदान में हाफिज खुरान के माबाब के सरों पे ताज पहनाएगा अब वो ताज कैसा ताज होगा अलमा फरमाते है वाथ ने दो बहुत जोन खटम लुट और वादा यह वादा करो कि जब-ठक मेरी तक्रीर खतम नहीं कोई जायना आना नहीं करेगा जाएगा है लगे एक जिके तक्रिक करें देकर नौजवान ख़ड़ा वो मैंने का क्या हो बैठ गिया दस मिनट कर फिर खड़ा वो मैंने कहा है बेचे ने रहे बहुत जूर से लगनों से बैठ गिया बैठ गिया बैठ गिया बस मेरी तक्रिर पूरी होने वाली अब ज्यादा वक्त आपका नहीं लेंगे डॉक्टर ने कहा कि ये घंटे से ज्यादा तक्रिर नहीं करनी है माबाप को ताज पहनाएगा लो ताज कैसा ताज होगा ल्ला के रसुल ने रिशाद फरमाया कि उस ताज के अंदर में इतनी रोशनी होगी कि सूरज की रोशनी उसके सामने फिंकी पर जाए तो एहले में शरीओ पूछेंगे ल्ला के फरिश्टे से कि भई ये लोग कौन है जिसके सर पे ताज है कोई अंबिया है शोदा है सालिहीं की जमाद मैंसे है सिद्धिकीं की जमाद मैंसे है सुलहा की जमाद मैंसे है फुका की जमाद मैंसे है मुहंदिसीन है कौन है तो अल्ला के फरिश्टे जमाद देंगे नाई नाई ये कोई अंबिया की जमाद मैंसे नहीं है शोधा की जमाद मैंसे नहीं है बलके ये वो बात माँ है जिनका बेटा हाफिज और आली में दीन है जिनों ने अपने बेटे को हाफिज और आली में दीन बना आया आली में दीन बना आया मौत तो करीब है नौज़ानों मेरे बावो मेरे बच्चो fix आगे के लिए कुछ भेजू और एक बाद याग रेको यह अफिज-फौर्ण अल्लह का दोस्त है यह अफिज-फौर्ण अल्लह का दोस्त है तो जो ल्राग ल्लह के दोस्त से आखिरत के लिए पुछ करो नौजवानों एक बच्चा को मदरसे में पढ़ाने का खर्च कम से कम मिनिमम खर्च जो है वो पांच सुरुपया महिना है कितना भाई? मिनिमम पांच सुरुपया एक साल के कितने हुए? छे हजार एक हजार रुपय छुट्टियों के निकाल कितने बचे बचे? पांच हजाब एक बच्चा जहीन है उवत हाफिजा तेज है अलहम्दलिल्ल्ह एक साल में भी हाफिज कुरान हो जाता है यहां बड़े बड़े पैसे वाले लोग बेठे हुए है एक से एक बिजनेस ताजिर लोग बेठे है किसान लोग बेठे है अलहम्दलिल्ल्ह सुम्ह मुझे नहीं ज्यादा नहीं पांच आदमी चाहिए हम उसके लिए दस दौा करें कितनी दौा करेंगे? बोलो कितनी दौा करें? वह इन्शालला ये मदरसा दारे अरकम जानते हो ये मदरसे का सिलसिला तो हशर के मैदन जमीन नहीं थी जब जर्दी को अल्ला ने बनाया पैदा नहीं किया था आस्मान को पैदा नहीं किया था उस वक्त से ये मदरसे चल रहे है ये मदर्सा उस वक्त से चला है तुम्हें पता भी है खबर भी है अल्ला ने मदर्से की बुनियाद रखी वो हशर के मैदान में तमाम आले में अर्वाग को जमा करके अग पर बार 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 मदरसाद आर्य अरकम है आओ अलहमदलिल्ला अलहा ने दौलत दिया है तो आज एक बच्चे को हाफिज को बनाओ चाहते हो कि मेरा बाई बड़ा हो गी और बेटा बड़ा हो गी आप नहीं हो सकता हम नहीं बना सकते हैं तो कमसकम अला दौलत दिया है अपने पैसे से बच्चे को हाफिज और बनाओ बनाओ एक बच्चे को अपना पैसा खिला कर अपना दाना खिला कर एक बच्चे को हाफिज और बनाओ इन्नमाल आमालो बिन नियात आमाल का दारो मदार नियत पर है है कोई पहला नौजवान मुझे पांच आदमी चाहिए दश्टे दूआ को रोगो इंशालला अपना जुनने होने होनी पहला नौजवान अपनी माँ के नाम पर या अपने बाप के नाम पर और एक बाद या रखना इसमें दोहरा सवा मिलेगा माबाब मर गए है या जिन्दा है उसके नाम से अगर नियत सिर्फ तुम ने कर ली का इंशालला हम ये पांच हजार रुपे मदर सिम देंगे कि बच्चे को हाफिज और खुरान बनाएगा अल्ला दिल को देखेगा निजट को देखता है निजट को देखता है लगा तुमारी शक्ल सूरत को अल्ला नहीं देखेगा ओ खुरबान जाओ मा मर गई है बाप बर गया है एरादा कर लो अल्ला जब तक इस दमदर सतारी अरकम इस धर्ती पर जिन्दा रहेगा पायम रहेगा अल्ला तेरे माबाप को कबर में कयामत तक सवाब अता फरमाता रहेगा माबाप की गाहरो है खुश खुश गी अल्ला तेरे घर में खुशाली पैदा पैदा फरमा